कपोगा है के रीजन कर सिर्थ 5 बार स्वागत है कि अब्यूंद इंदो बहुत थन्यवाह सर और राजन्दर सबसे पहले तो आपको बढ़ाई कि आपको कौंस्लिंग हुआ कौंस्लिंग हुआ और ताड़ी दर्भंगा की धर्ती पे आपका कॉंसलिंग संपन हुआ और आप मतलों कॉंसलिंग संपन होने के बाद एक तरसे कहा जा सकता कि आप सिक्षक बन गए सबसे पहले मैं हिंदी कलब को और आपको सर में बहुत-बहुत धन्यबाद करना चाहता हूं और बिहार के तमाम सिक्षक अभियरतियों को हमारे भाई बहुत-बहुत-बहुत धन्यबाद करता हूं क्योंकि उन लोगों की दुआ के कारण उन लोगों के जो हमारे प्रती जो सने है विश्वास है हमारे लिए जो उन लोगों ने बिहार के अव्यार्थियों को बहुत बहुत धन्यवाद तहे दिल से सुक्रियादा करता हूं। खास्तोर से सर आपको भी मैं करता हूं, चुकि आपके द्वारा ही मैं लोगों के बीच में आया था, और मैं आपको ही बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं। चले सर ये धन्यवाद का करगरम तो चलता रहा है कि फिलहाल अव्यार्थियों के परसानी को देखेंगे हम लोग सबसे पहले हम ये जानना चाहेंगे कि कॉंसलिंग में आप गया है तो क्या-क्या हुआ कैसे आपका सेलक्षन हुआ क्योंकि अव्यार्थी कल भी जाएंगे इ पुरा विश्करत रुप से अराम से बताईए बहुत यह अच्छा प्रस्ने सर अगरा कहीं पर भी अप्लाई किये हूं जहां पर सीट जादा है ठीक है तो वहां पर कई ब्लॉक में आप लोगोंने किया होगा तो सबसे पहले आप वहां का रोश्टर देखिए कि वहां रो को आप मेगांक को देखें कि हम उस ब्लोक में कितने मेगांक में है सिट के हिजाब से और ये कोई जरूरी नहीं है कि कहें पर जादा सीट है और कहें पर कम सीट है तो जादा सीट हो या कम सीट हो ये मायने रखता है आपके उपर कास्किया अधिकार्स हम इस बात को अध्यन किये, दर्भंगा में मैं गया पर एक बात को ध्यन किया, दर्वांगा में वहाँ पर बच्चे पहुंचे ही नहीं और बहुत ही मतलब इसको क्या कहा जाए उन्हें इसको टोटल सीट था और जिसमें से 16 गों सीट भारा तिन सीट खाले ही रहा गया तो कहीं न कहीं हम आप लोगों को व्यार के सभी तवाम अभियर्तियों को मैं ये काना चाहता हूं कि आप बिलकून धैर्ज के साथ रहें और जहां आपका रोष्टर देखें रोष्टर में कौन-कौन कैटेग्रीज में कहां कहां सीट कितना है और उसके हिसाप अपने मेगा अंक में मेगा अंति-मेगा सुची में आप अपने अस्थान को देखें कि कितने कर्मांत में आप आ हैं और उससी के अमसार आप अपना निना कीजिए जहांपर अगर कम सिट्ण वहांपर आप कम में है तो इह भी जाए आफ उसको कम महत्त मत दिजिए क्योंकि वो भी आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट होगा हो सकता है कि कहीं वहीं हो जाए तो इस चीज को ध्यान रखें दूसरे चीज है कि पेसेंस रखें पेसेंस हम इसलिए रखने की बात बोड़ा हूं मैं कि बहुत सा हमारे जो अभियातित में दर चायरता भॉंझ होती है आप चास्ट ले हम यह माना नहीं करेंगे आप चासरीं लेकिन यह आप धैर्ज के साथ रहें और जहां पर आप धैर्ज के साथ रहेंगे हंने लगता है कि वहाँ पर होगा और कम शिजले को महत्त दीए ज्यादा सीट वाले पर जभियरती कि जा रहा है वहां पर भीड ज्यादा हो रहा है गैज구나ram हो जा रहा है। मित वहां को आप महत्तु दे आ हो पर भी जाने का प्रयास करें दुब होगा कि यह चाहरा है ह्क grad report की बात है तो जो भी पर पत्र इसको भार लीजिए उपर में आप जो है वो जो आपका रसीद है जहां पर नियोजन इकाई का जो प्राप्ति रसीद है उसको लगाईए उसके उपर फोटो लगाईए और उसके नीचे पर पत्र पर यह कॉंस्लिंग पर पत्र में कॉलंब दिया हुआ है पर्खन सिख्चक में अगर अपलाई करना चाहते है तो पर्खन सिख्चक में ठीक मारिए अपना नाम नियोजन इकाई का नाम जो आवेदित विसाय है जिस विसाय में आप कॉंस्लिंग कराना है उस विसाय का नाम नाम पित फिर आप मैतिक इंटर ग्रज्वेशन का मुल परमान पत्र अंग परमान पत्र जीस्तों से सीडियल नमर से दिया हुआ उसी सीडियल नमर से आप फोटो स्टेट में चाहपती भी उसको आरेंज कीजिए यह जैसे मालने कि मैतिक का अंग पत्र तो मैतिक के अंग पत्र पहली रखेंगे अब मैतिक मुल परमान पत्र उसको दूसरे इस्तान पर रहते हैं इस तरह से जैसे सीडिय नहीं दिया हुआ और वहां पर एक चीजस्छ ध्यान दिजीएगा कि अधर अलेजिए का अंगभद्न का पर्मान पत्र तो नों को कट देए अगर दिया तो बीकेट लिए बीकेट परमान पत्र तकि वह जो दे रहे हैं उसको उहां सो करना होगा तुक है उसके बाद में आपको नीचे में भी आपको जाती वाला है आवासिये है फिर आपको अधार संख्या है अधार का जो नंबर वो है फिर आपको पास्पोर्ट साइट के दो फ परमान पत्र यानी Óacular सबीए ऑर और अंग करान उसकी है ऊपयार है वहालिएगा मूल परमान पत्र तो उसमें मूल स्थान को छोड़ दीजे चुकि वहां के नियोजों नहीं काई भरेंगे और देट नीचे भर दीजे नीचे का जो परपत्र लिखा हुआ हुआ करजाले से संबल दीता है जो आपको रिसी मिलेगा और उसमें रिसी में आपका नाम आपका जो जहां पर जिस संख्या में आपक परपत्र आप तयार करके अब बहुत सब देख रहे हैं कि नियुजर नहीं जाकर करके वहां फोटो कोपी सरी आ रहा है इकर रहा है इन सब चीजों से बचे आप घर सहीं दो सेट में तयार करके जाए और जाती आवासिये का ओरिजनल ले लिजेगा और अधार कटका फोट फोटो लगाए तो ओरिजनल वहां पर नहीं लेता है बलकि आपका जो है फोटो कोपी ही लगाए जाता है तो जाकि आवासिये का ओरिजनल इसले ले जाए कभी मान दिया तो आप उसको भी डोकुमेंट आपको सब ले जाना है बीएट का बीएट का मुल परमान पत्र और और जो बीचेट सीचेट पास की है उसका परमान पत्र और परमान पत्र यहीं आपको ओरिजनल वहां जामा कराएगा और वहां पर जो भी प्रोसेस हो रहा है उसको ध्यान से देखिए हमारा काम सही और आप बिलकुल हनबडा करके काम मत की जएगा नाम देख लीजेगा आ तो अवहां पर डाइने साइद में आपको साइन करना पड़ाibe ॠीस कौटरी में और किस कुटरी में आपका न्योजन हुआ है नोकि लिखाता है उसमें जिसका कय़री में परपत्रप्त्र जो फायल जो जिस भाईयों का हो गया, जिस हमारी जो बिहार के या बिहार से बाग के जो भाईबन्दु को हुआ, मैं उसको मुबारक बात देना चाहूँगा, और जिनका नहीं हुआ है, मैं माता बैस्णो देभी से प्रावटना कर रहा हूं, दूआ कर रहा हूं, कि उनका भी हो जाए उज दिन हमारे अंदर से खुशी होगी, खुशी है लेकिन खुशी हमारी तब होगी पूरी जब सभी भायों का हो जाए, हमारे संखन के बहुत से बरिष्टम पदाधिकारी हैं जो रात दिन हमारे संखन के लिए एक करके काम किये हैं, जिसमें मैं बिनिता जी का नाम चाहूंगा अर्चना जी है, मुनी जी है, मुनी जी का तो हो गया है, अर्चना जी है, सुप्रिया जी है, प्रितिमाला जी है, बहुत से महिला हैं, सेंपी राजपूत हैं, मैं कितने के नाम जिना हूँ, मैं सभी लोगों को मैं का रहा हूँ कि रात दिन मेहनत करके, और आ आज खुशी है लेकिन उस दिन मेरी असली खुशी होगी पुरी खुशी होगी मेरा कोई भाइबंदू का अगर हो जाता है तो मैं बहुत खुश राता हूँ अथ्वार्च के साथ रहना पड़ेगा क्या किजेगा हम जिस दुख से जिस तकलीफ से और जिस सम मेंटली जो पर जाएंगे को हो जाएगा यह काफी चेंशन वाला काम है मैं आपकी भी चीज को समझ सकता हूँ तो कहीं न कहीं थोड़ा धैंज के साथ रहे हमें लगता है कि कटप गिरा है और गिरेगा और पंचायत में जो अपलाई की है उनको भी होगा जो रद हुआ है वहां पर प आपकी सेवा में हाजी रहेंगे और राजंदर प्रसासिंग 24 आवर अब आपका एक भी कॉल आएगा तो उसका सरा जबाब देंगे उसके लिए घबराएगा नहीं हम आपके साथ हैं और हमेशा साथ रहेंगे और बिलकुल आप लोगों के लिए जो बनेगा मुझ से मैं प कि अपाने कूल मैं मैं जान सकता हूं कि आप लोगों काफी टेंशन नहीं हुआ है घाश्तर से बिनीता जी के परत्री में बहुत जादा दुखी हूँ। तो मुझे खुशी हो दिए चले बाचीत को आगे बाढ़ाते हैं सबसे पहले रिक्ती का सर ने जो जिक रिखिया है दरबंगा में वो फीमेल रिक्ती बचा हुआ था किसी केटेगरी में फीमेल का ही रिक्ती सर जो तीन सीटा बता रहे हैं तो वो फीमेल का ही रिक्ती था जी पीमेन का दिख्ती था जेन्स में बहुत लोग नहीं आये थे जैसे ऐसी क्याटेग्री का लोक ideals नहीं आये और दूसरे में पर उहुथी बीड़ में रह जाए इसका कटेग्री क requis the इस up पर जीड़ तो तो हमें लगता है कि अब जो हायर एंकर हैं कहीं ने कहीं कुछ अब उनको जगह मिला है तो वो लोग खाली किये हैं तो हमारे नीचे जो मेगांक में हैं हमारी भाई बहन उनको भी मौका मिलेगा हमें हमां दुआ करते हैं कि उनका भी हो जाए वहां जो परसेंटेज गया था जो मेरिटलिस्ट का कितना तक गया था है कि वहाँ पर संटेज गया है हमें लगता है कि घ्र ध्र और फिर BC महिला को आरेप में किया गया था, उनका भी लगता है कि 64-65 ऐसे ही कुछ था है पुरा उनको ध्यान सब नहीं देख पाए वो तो cut-up में जब देखेंगे NIC पर लोड होगा तो वहां पता चला है लेकिन cut-up काफी गिर गया यसी महिला का तो बहुत सब जगा 55% पर पूरुस का हुआ है जो हम चर्चा कर रहे है यह सोसल साइंस का है, सोसल साइंस में बहुत ज़्यादा व्यारती होते हैं और इसका इतना cut-up हो भी धरवंगा में को यह confirm रहे है कि अगर seat कहीं ज़्यादा है या ज़्यादा भीड लग रहा है उसी अस्तान में अगर दुसरे जगे भी अपलाई किये हैं तो वहाँ जरूर जाए अब simple सा है कि एक या दो seat है तब तो दिक्कत है लेकितो भी 5 seat 10 seat है तो वहाँ जरूर से जाए उतना वहाँ सर जो टोटल seat था कितना था वहाँ seat टोटल 19 seat था सर उसमें यूर एप का 5 seat था बीसी का 1 था और साथ बीसी अप का भी एक था और एसी कटेगरी के था इबीसी के था और दिव्याग में एक इबीसी का सेलेक्शन हुआ था तो कहीं ने कहीं 19 seat में 3 seat खाली हो गया और मैं एक ची मैं वहाँ के बारे में विशे सुब से बताना चाह रहा हूँ कि जो ताड़ी परखंड का जो नियोजन निकाई था जो नियोजन पर किरिया उन्होंने किया बहुत ही अच्छे धन से किया और मैं इसलिए नहीं कह रहा हूँ कि मेरा अगर वहाँ हो गया तो मैं उनलों को बढ़ाई कर रहा हूँ मैं वहाँ का सिस्टम बहुत ही गहन अधेन कर रहा था वहाँ पर मैंने एक ची देखा कि काफी वहाँ जो जो स्टाफ थे जो नियोजे望 काई में लगे हुए थे वो सभी लोग काफी महनगी काफी मिलंसार अर हमने देखा कि जो इवार का सीट अगर बच गया तो वहाँ फिर दुबारा-तीबारा बुलाया गया घट्रम भुलाया गया तक दुबारा भी बुलाया गया दुबारा तीबारा सारे 4 बजे तक लगतार बुलाया गया और इसमें हमने देखा कि जो जिस कटेगरी में खाली रगया उसको दुबारा तीबारा बुलाया गया तेख बहुत बड़ी बात है क्योंकि अपना एक बार बुला करका अपने duty करके बैठ जाते और वहां के जो हमने स्टाफ को वी देखा काफी मिलनसार काफी लगन सील थे वो लोग और वहां के वीडियो साफ थे परखन सिक्षा पदा दिकारी थे हमको अंते में बुला करके वे पूछे कि क्या आप संतुष्ट है न हम कहें कि बिल्कुल सर आप लोगों किसे से मैं और आप लोगों को बहुत-बहुत धन्यवाद करता हूं कि आप लोग इस तरह से ब्यवस्ता किये हैं कहीं एक पर्शंट इदर नहीं हुआ है और इस चीज को देखे हमारे एक मीत्र थे मदुवनी के संभू सुमन जी लगतार मेरे बगल में बैटे हुए थे और कापी हमक है और हमको बता रहे थे कि सर आप इतना नंबर पर अब आ गया सर अब आप उठिये सर जाइए जब हो 142 तक कोई लड़का लोग नहीं आया तब हमको बोले क्या पूठी है हमको अच्छा नाम पुका ने नाम नहीं सर आप कोई है नहीं आप जाये सर तब मेरा नाम पुका पर अपना कंप्यूटर पर लोड़ करके फोटो कोफी करके वहां डाल दिये हैं उसको फोटो कोफी भी हम लोग ले लिए हैं रिसीविंग में भी दिया हुआ ऐसा कोहीं कोई दीकत नहीं वहां में लगता है कि बिहार में जितने भी नियोजनिक आई हैं सभी को वहां अप्रिक शिक्षा निदेशक महोदे के सामने भी मैं बताऊंगा कि इस तरह के सब्सक्राइब को आगे बढ़ाते हैं कुछ बच्चो का भी प्रश्न है जैसे मैं प्रोसेस जानना चाहते कि सबसे पहले आपका नाम आया तो आप कांटर पे गए जहां पे बुलाया जा रह अपना डॉक्मेंट दीएं कैसे क्या किया यह उतते हैं बीकेशन लिखना पड़ा किसको अप्लिकेशन लिखना पड़ा क्या बरनापड यह फ्रोसेस बते हैं बिलकुल में सबसे पहले जो भी कर नेकर गया था वी सारी दोक्मेंट को एक dauक्र करके में देते चला गया और एक एक को बहुत ही अच्छे धंग से सांती धंग से और बहुत ही ताइम लगा करके मतलब उनको देखा उन्होंने और एक एक मैं तिक इंटर ग्रेजुएशन दीएड और जो शिक्षक पतता परिचावो और जो भी मेरा जाती आवासी जो भी था सब चीज उन्होंने अध्य किया बहुत ही धंग से किया एक एक लाइन एक एक वर्ड को पढ़ा उन्होंने और बढ़ करके सारा मेरा जो सर्टिफिकेट चेक अप हुआ ने के बाग उन्होंने फोटो कोपी का दो सेट बागा और तीन फाइल में हम ने दिया बीएट का मुल परमान पत्र और जो पीट होती था जो अच्छाय परती थे उसका दूशλवग फाइल में बनाकर के मैंने उनको पर पट्र पूरा भृर करके फोटो या रिसीविंग जुभी था मैयं ने प्राइन लगा करके मने इनको दिया वो सारा फिर छेक किये फिर इसमें देखा की मत्दब जो स्वाभी परमा चैनित कि यह—rikव करने के बाद उन्होंने ऽाइल को रख लिया . सब नोट करने के बाद पिर हमको के साइन करवाया online , utk के बाद फिर सब करने कर दो फिर सब काणिव को इस तरह के प्रोसेस किया गया दो Ing कंडियर्डेट थे हम लोग सब एक प्रोसेस से किया गया और जहां कहें भी कहें उनको दिकत बुझाया कि नहीं आप और हमें लगता है कि दिकत है वहां तुरंत मोबाइल पर उन्होंने स्कैन करके उसको वेरिफाई भी कर लिया तो हमको अच्छा लगा कि चले कम से कम सोला जो भी स्लेक्ट हुए उनका सारा स्टिफिकेट सही था कहीं किसी का घरबर नहीं था यह होना चाहिए मैं इसका स्वागत करता हूं चुकि अगर आप जाली स्टिफिकेट बना करके गया तो ही आपके च्छत नहीं हो जाएगी और प्रस्कामें कर अगरके बिल्कुल मेरे सामने स्काम में शुथीं करके उन्होंने देखा और सभको ओ कर टाه और फिर उसका विडियो सहाब और परकंट reminds का निकारी शाम सब मील करके जितने वी प्रोटो कॉंप हम लोग ने जमा किया तासं आ उस पर सब में टंकाई किया ह तीक है यह सारा प्रोसेस हुआ और अंत में उसका लिस्ट निकाल करके साथ दिया और कहा कि आप लोग इसका फोटो ले लिजिए फोटो भी ले लिए और आपका वेबसाइट पर हम लोग डालवा देंगे तो हो सकता है कि अभी हम चेक नहीं किये वेबसाइट पर डला भी ग तो उसका हम लिखते जाते हैं कि हम उसी तरह से एरेंज भी करना है तो उसमें हां करके लिखते चले गाए लेकिन चुकि सारा जोकुमेंट तो लोग ने चेकिया ओरिजिनल लेकिन आपका तीन ही डोकुमेंट आपको रखेगा मैथी बीएड का मुल परमान पत्र अंग पर कर दिया है तो उसको तो एक अप्लिकेशन लिखवा लिया कि हमने मैटिक इंटर ग्रजिवेशन का मुल परमान पत्र अंग परमान पत्र वापस ले लिया और बीएड का मुल परमान पत्र अंग परमान पत्र और बीएड का जो सटिफिकेट का मुल परमान पत्र अंग परम जोबाइनल जामा किया थे ताकि आपको कलेम नहीं करेंगे कि आप मैंतरी के जो ही जमाख किये थे तो अपना सेव के लिए नियोजन लिकाईए के एक application लिखवा लिया कि किसके नाम से लिका गिया थै कि लिखाएगा सेवा में पर्खंड शिक्षत नियोजन पदाधिकारी स्वह पर्खंड सिक्षा पदाधिकारी और आप जहां के हैं तो पर्खंड का नाम दीदिए तारडी दर्भंगा विशा में दे दिदिए कि मैटिक इंटर और ग्रेजिवेशन तीनों का अंक पत्र मुल प अपके दिधा प्रखंड इतना प्रखंड इतना फ़लना विशाय में मेरा चैन हुआ है और मेरा कॉंशलिंग हुई है और उसमें हम आपना यह चीजी वापस और यह बीएड और बीट्ट का अरिजिनल आपके पास जमा कर दिया निचे अपना साइं कर जिजिए पिता कर द अगर इस तरह के इंसानियत के साथ अगर होगा तो जीनमन जो मेरिट वाले हैं सब का हो जाएगा बहुत से निकाही जो है पता नहीं पैसा के कारण या किस कारण अपना इमान धरम सब लोग बेश देता है इसा नहीं होना चाहिए जैसे मैं न्यूज में आ रहा जाले का और आपका दो तीन है जाले शतर है कुछ सेस्वर अस्थाना है आप पर कुछ शंगामा हुआ बहुत जवर्दस्थ उसके रद भी किया गया है कहीं ने कहीं अगर आप आप बिलकुल ही पारदस्शी धंग से करते तो आपको रद नहीं होता और आज के समय में आप भूल जाए यह कि हम गलत करके बज जाएंगे को समय गया अब इतना लड़के जागरुक हो गया है और हम लोग अब इसी का में लगेंगे अब हमारा तो हो गया अब हम लोग कहीं का भी कम्प्लेन आएगा हम लोग जहां गलती होगी जहां पर गलत हुआ है उसके विरूद आबाद और शचीनीवर लगा होला हम अवा कर्या है होगी जाए कि मेरी तरह का लोगा तो नहीं होगा और बहुत से बात मैं बता नहीं सकता हूं तो पभलिष्ट व सब्लेट लेकिन पाइरभी पर कहीं नहीं हुआ कि मेरे मेरे मेरीट्ट हो गा और वहाँ पर मधुबन्नी के संभुश्माण Gir उसन मैं गुवा है कि वहाँ और मेरा स्वेयु एकी गलत हुआ है तो यह होना चाहिए हम लोगों का परहुल के कम लेकिना परहलें प्षयत कि ब्रब्गों हुआ इन्हाँ घुल साजर है इस जाना पसंट ने करता हूंया हूं राजनदेर पॉ साहिस ans 24 आवर खड़ा रहेगा मैं आप उन लोगों को मैं चितावनी दे रहा हूं भी समय है एक एक लड़की का सर तीन तीन जगह कोंसलिंग करा लिया है लो यह तो सब बहुत गलत है अगर एक जगे सेलेक्शन हो जाए रहा है तो भी रहे है अब कराओंगा मैं कशा कि कर रहा हूं पृफ हूं अट जो सोच रहे हैं कि ध्र-णिजगों हम करकर किए एक सीट अगर आपको मिला मैं आपको झ्णभात करता हूं मुबारा का देता हूं लेकिन आप दो लर्की का दो लर्की का सीट आपने खा गृत हैं लड़का लोग भी स मैं इसे नहीं बोड़ा हूँ और इस तरह से काम करने वाले लोगों को मैं वार्डिंग दे रहा हूँ अगर आपका हो गया मैं बहुत खुश हूँ जीनिवन लेकिन गलत तरीके से तिन तीन जगा आपने कोंशलिंग करा लिया आप क्या समझ नहीं है कि अब हुत तेज बन गए सब तेजी निकल जाएगा वो मेरे पास है इतना है थियार और मैं खुश जाओंगा डारेक्टर के साब पास के सामने और वो बीडियो और सीव जो भी है न जो गलत किये हैं वो भी जाएंगे कि अब नियोजा निकाई के पता दिकारी को परधार बरकास कीजिए वो कैसे हो गया और इस तरह से जो मानने की जिसका नहीं वेचारा एक एक सिट के लिए संहर्ज करा और पिंटी जो करा लिजेगा आप सो तरह कि बहुत तेज बन गए हम आप से भी तेज लोग यहां पै कि अब तक उसका होगा कैसे बिल्कुल यह बात सही का रहा है लेकिन नियोजा निकाई का भी गल्ती है सर इसा बात में कि गल्ती नहीं है माली जी बता दूगा ओपेन लाइब आकर मैं बताऊंगा चेकर पुरूट के साथ बताऊंगा तो हम बढ़ती हुआ है जो कुछ अब बता दता हूं यह सर नेक्स्ट वीडियो में सर किलियर होगा अभी जो बाच्ची थे वो सेलेक्शन से संबंदे थे क्योंकि अभी परसान है बहुत जागे जहां रद करवाना है वहां तो कम्क्लिन करके आप करवा भी सकते हैं कुछ से अब यहां पर चर्चा जो है सर जैसे में अभी मेरिट का जो चर्चा चल रहा है तो को मेरिट में आपका जो हुआ है उस सम्माने सीट पे हुआ है जेनरल सीट पे है जी जी और वो आपका मेरिट लगबग 71.72 था मेरा अगर आप जानना चाहते हैं कि कहा हुआ है क्या हुआ हुआ है को वो किलियर समझ लि जी जी और वहां का करमांग कितना में काम कर रहा है कितना में काम कर रहा है से कर्मांग 145 था कि व्यारती नहीं में जनर्लीट के लिए 44 तक नहीं मिले 45 वा में मेरा था हां 144 तक कोई अवियारती नहीं गिया था तो अगर आपका कहीं भी करमांग कम है और वहां सीट है ऐसा नहीं कि एक ही सीट है एक सीट पर जाएगा तो कोई ना कोई लगबग दिखाई देता है कि मिल जाता है अगर आपका 200-300 रैंक पे हैं आ अगरे का रहा है उनका रैंग कितना था लगबग सबसे हाइस रंग उहां का 80 सबसे गीरते गीरते तीहतर पर आया तीहतर के बाद फिर बहतर पर आया और बहतर से गीर करके 144 तक जो है सर मेरा कर्मांग की चर्शा कर रहे है कर्मांग के कितना तक गया था वहां पर कर्मांग हमारे बाद तो बहुत पुकार हुआ है बताई पाँच घजार के लंसा मुहां होगा 5000 तक पुकारते रहा गया जिस कैटेगरी में हुआ है उस कैटेगरी में अगर सिट रह गया तो दोबारा दोबारा बूलायद गया अब बताइए 5 जार रैंक तक उन्होंने बूलाय है 5000 तक यह मत समझें कि आपका होगा तीन अजार पे हैं चार अजार पे हैं दरवंगा कैसे जाएं और कैसे जाएं को यह आप जाए पहले ऐसे नहीं कि घर पे बैटे रहे हैं कि छोड़ो नहीं होगा आप वहाँ पर जाएं जब सोचल साइन्स का अगर हो रहा है चौशे के करीम में अब जेनरल जितना भी हैं सब्जेक्ट इससे नीचे ही रहेंगा। मुझे अफसोस हो रहा था कि हम डाले नहीं है काफी शीट था लेकिन फिर भी हमारा एक जगह था डाला हुआ मात्र एक जगह था और वहां पर भी मेरा पर्थम में चैन हुआ तो कहीं ने कहीं यह लगा कि हम भी सोचते कि छोड़ो क्या 145 में होगा पांच को छोग सीट है इ आप माइंड को एकाग्ल चित हो करके आप सामती से बैठें तब जाकर कि तो आप पेसंस रखें और अपनी बारी के बिल्कुल ही आने दीजिए आपका होगा अब निश्चित होगा और ये भी मत देखिए कि दूरी है जैसे अररिया है चाहे कोई बहुत दूर जगा है को मैं आपको बता रहा हूं कि दर्भंगा से 50 किलोमेटर दूर है काड़ी और वह बहुत मतलब इंटार एरिया है चुकि वहां के लड़का ही हुआ है मध्यपूर के लड़का है लेकिन आप देखिए मध्यपूर में मने हम हैं वहां पर वहां पर आपको रहने के वी बेवस् सबसें पर आपन पर लेकिर ठीव में लेकिन रही लेकिन हम चले हैं हम देखे़ लेकिन हम प्राइज कंश को मिचम करले है था लेकिन वह में पर आप सबसे बड़ा उधारन ध्यान से समझेगा पहला चीज की अगर आप one to five में भी जाते हैं या किसी भी subject में जाते हैं तो वहाँ आप जाईए दूरी मत देखिए वह दूरी आपके लिए ही नहीं है सबके लिए है वह area रूरल सब को चाहता कि हमको पटना में ही हो जाए तो सब्सक्राइब है तो यह आप खुद mentality बनाईए कि हाँ खराब area है तो वहाँ पे निश्चित रूप से हम जाए seat है और वहाँ पे मेरा rank भी अच्छ है तो निश्चित रूप से जाए और एक बात मैं सभी अभी अर्टिव से बताना चाहरा हूं कि कई वीडियो में इस बा सब्सक्राइब है तो निश्चित रूप से हम लोग बात किये ते उन्होंने कहा भी था कि दो साल तीन साल आपको रहना पड़ेगा तीन साल के बाद तीन साल में प्रोसर सुरू हो जागा आप तीन साल में आप एक्षिक तबादला के अंतरगत अपने होम टाउन में चले तो कहीं ने कहीं दो साल तीन साल जाते देरी भी नहीं लगेगा और हम जहां अपना चाहेंगा वहां पर एक्षिक तबादला भी पहले मिच्वल होता था महिलाओं को के रोग पूरुस को भी हम लोग ने कापी हमारे जो सिनियर जो लीडर है जो पहले के लीडर है उन जात की जो परकिरिया है वो चीज हम लोग गरांटी के साथ कह रहा है वो काम हम लोग करवा देंगे टांसफर भी होगा और निक्ति पत्र भी जल से जल मिलेगा इसके लिए हम लोग काम सुरू करेंगे और भी बहुत से मुदा पर हम लोग काम करेंगे अब हम फिरी होगा ह अब हम आती लोग के काम में लगे जहां प्र जिन को नहीं हूआ कैसे होगा कहां पर्दर्श्री ढंग से हो wrapped in सारी बीछे परInsky अब हम लोग 24 घंटा हम आप लोगों की सेवा में हाजिर हैं, अनलाइन हैं, आप जब कभी भी हमको कॉल कीज़ें, बारा बज़े रात में भी कॉल कर सकते हैं, कोई दिकत लिए, उसका जवाब मैं दूँगा, अभी मेरे पास 4000 कॉल आया हुआ, और 4000 कॉल मैं जाना हूँ, कि क्यों आ रहा हैं, सब लोग बधाई देना चाहते हैं, अब आप सोच सकते हैं, मैं अभी बैठूंगा, चाहिए साम के 6 बज़े, लेकिन मैं अभी बैठ करके सारे लोगों को जवाब दूँगा, तो कहीं न कहीं, ये आप लोगों का जो प्यार है, दुलार है, और भागिया है, कि मैं दरभंगा की धर्ती पर माया हूँ, दरभंगा की धर्ती पर मेरा सेलेक्शन हुआ है, मैं इस धर्ती को नमन करता हूँ, और जो भी हमारे मीत्रगन है, कोई भी हमारे सत्रू नहीं है, मैं आपको बता रहा हूँ, चैनल के मादम से, मैं सभी को गले लग तो असर एक और लास्ट कुश्चन जैसे में कि सर अभ्यारती जानना चाहते कि किस जीले में हम को जाना चाहिए यह मतलब जेनरल कुश्चन है अभ्यारती बारवा पूछते हैं कि सर किस जीले में हम जाएं तो क्या लगता है सर क्या सजिस्ट करना चाहेंगे मैं तो साफ साफ यह बात कर रहा हूं कि जहां आप रोस्टर में देखें, रोस्टर में सीट की कौन केटेगरी में कितने सीट हैं, पहले बहुत अहम सवाल हैं, आप उसी के अनुसाद अपना मेगा अंक में चेक कीजिए कि हम कहा हैं, और कितने सीट हैं हम किस जगा पर हैं, और उससे आपको अनुमान हो जाएगा कि वहाँ पर हैं, अब मेरा 145 था, तो मैं कोशिज कर रहा था कि चलिए 5-6 सीठ है तो होगा कि नहीं होगा, लेकिन धेर्ज की साथ रहे तो होगे, तो कहीं नहीं आप उन चीजों को ध्यान रखे, दूसरी चीज और है, कि कोई जरूर अगर आपको मालेजे कि बक्सर में है, और अंगाबाद में है, भोषपूर में है, नलंदा में है, या गया में है, जहनाबाद में है, तो यहाँ पर भी अगर आप में हैं, तो आप वहाँ भी जा सके हैं, ऐसा नहीं कि मैंने सब लोगों को दरभंगा ही जाएगे, तो जा की भी है और आपको बक्षर है कैमूर है रोतास है औरंगाबाद है गया है जहनाबाद नलांडा तो इस अगल बगल में भी अगर आप पोजिशन सही है आप वहां भी चाहिए आशा नहीं कि हमको दर्भंगे ही जाना है तो आप उसमें ऐसा करेंगे कि आपने कैटेगरी के हि जिसन है उसके दार से अपनों को आप पुता है करना है लेकि सर इसमें एक और मुख्य प्रश्ण ये जूड़ जाता है कि जो भी मेरिट वाले अभ्यारती है न वो चाहते है कि मेरा लोकल एरिया में ही हो यही सबसे ज़्यदा पॉइंट वालब आता है कि लोकल एरिया में में भी जुटते हैं तो वहां उनकी संभावना ज्यादा बन दे क्योंकि प्रतेक सेक्टर में अलग-अलग ब्लोक में ज्यादा ज्यादा सीटे हैं अब सरेक्षी मैं आपको बता रहा हूं कि दरभंगा में इसनी कापी भीड थी सब सेंटर पर तावडी में भीड थी लेक में मदुबणी था मदुबणी से कॉल आ रहा था महां से संभूजी के मुवाइल पर कॉल आया किर यहां पर इतना कटप गिर गया तब अबताई मदुबणी नजदिक है अगर माले कितना स्टुएंट का करे घंडा पहले बलता तो तो मोटर साइकिक जोद देते हैं मोटर में अच्छा कासा सीट है मदुबणी अर यहां में कुछ सहर्षा में है समस्तिपूर में अगर होगा उस सब में भी जा सकते हैं मैं बता रहा हूं कि अगर कोई जरूरी नहीं कर दर्भंगे में जाएंगे तो होगा अगल वगल में ही आपका कहीं हो जाए तो रोस्टर दे करेंगे को बहुत सारे नाम भी मैच मिए और वहां उसके बाद आप रोस्टर के बाद रैंक अपना देखें और जहां भी लगता वहां जाए उस जिले में जाए निश्ची तुरुप से अपका सेलेक्शन होगा और बहुत नीचे तक भी रैंक है तो भी हुई रहा है ज्य अथारा परसंट ने गिर गया है तो एक माइने होता अथारा परसंट का जो मेगा अथी क्या बनता है परसंटेज को जिरना तो कहीं ने कहीं आप जो हाईयर रैंक वाले है करी करी हमें लगता है कि 80 से 90 परसंट तक उन्लों का हो चुका है 10 परसंट बचे हुए है तो जहां पर एक नमर में है तो सुरक्षित है तो घबाए नहीं और पेसंट के साथ थोड़ा हम चुकि जी से दूख तकलीप से हम गुजरे हैं हम आपकी तकलीप को समझ सकते हैं अनुभव हम हुआ है और वो हम 15-20 दिन से काफी डिस्टर्ब है औ काफी में उस चीज को मसूस किया जीवन में कि पताने कहा जाए कहा क्या करें लेकिन तो आप पेसंट के साथ रहना पड़ेगा हम धैर्ज को कभी जीवन में खोते नहीं है हम धैर्ज के साथ सुरू से रहे हैं और रहेंगे तो थोड़ा सा उसका बेनिफित आपको मिलेगा और हम सभी लोगों को यह कहेंगे कि आप लोग जाए और साथ साइंस का कलका कितना कट अप जा सकता है लगबगा साइंस का कट अप गिरेगा सर चुकि मैं इसलिए बता रहा हूं कि आप SST में सबसे ज़्यादा भीड़ है और SST में जब 70 से नीचे कट अप आ गया सर चाह अगर कहीं पर भीड़ जादा नहीं होगी तो इससे नीचे भी जा सकता है जयानि 64 वेगरे करीम में भी आपका हो सकता है यानि सीट अच्छा कासा है रैंक भी आपका अच्छा है को 63-64 में आपका हो सकता है और इसके साथ ही लैंग्विज की बात की जाये का इंगलिस कुछ नहीं नहीं जर संस्क्रिट का कर निशे तो जाएगा और कि हिंदी में भी काफी लोगों को हुआ इंग्लिस में भी हो जाएगा क्योंकि अधिकांस हम देख रहा है काकला देख रहा है कि मेरा ही बाइस्ते ब्लॉक में था तो उसमें मैं एची देख रहाता कि 30 के नीच लेकिन साइंस्वाला भी घाबराय नहीं उनका भी कटव बहुत डाउन होगा अगर की नीका है तो हम तो सलाह देंगे कि भोशपुर में जरूर आप लोग चांस को देखें भोशपूर में शित जादा है चेसोड़ चेसो साथ चेसो सीथा या बहुत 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 जरूर देख लीजिए आप लोग सारी जिले का जो मुख्य रूप से बताए ज़रा वहां रोस्टर देखिए सीट देखिए और जिस केटेगरी में उसमें सीट है जाइए वहां निश्चित रूप से अगर आवेदन आपने किया है तो ही तो जाइए आपका हो जाएगा पूर्प से नाफ और फिर हम लोग को सिस करेंगे आप लोग के जो प्रस्न है और अपीर से वीडियों की आप लोग को सिसकारेंहे और फिरार ये उमीद है कि आप अच्छे तरीके से कारे कर रहे हैं, डॉक्मेंट वगरे आपका सब सही है, तो निश्ची तुरुप से आप जाईए, निश्ची तुरुप से आपको सेलेक्शन होना चाहिए, थोड़ा सा प्रयास किजिए, और टाउन एरिया थोड़ा छोड और थोड़ा कोसिस किजिए, दूर जाने का, दूरी रहेगा तो निश्ची तुरुप से होगा, रूरल एरिया में कोई नहीं जाना चाहता है, कोई नहीं रहना चाहता है, किसी को पसंद नहीं है, आप महिला हो या पूरुस हो, पूरुस को तो दिक्कत है, बहुत सारे हंदी कलब को इतना समय दिये, बहुत बहुत दन्यवाद सर, और मैं चाहूंगा कि जो जो अभी हमारे अभियर्थी के सामने जो समस्याइं आ रही है, समस्याओं को सर आप नोट आउट करें, और उस पर हम लोग को भी बताए, और हम लोग उस पर काम करेंगे, अब हम से आप और हम लोग ध्यान रखेंगे, सचीवाले में भी हम लोग लगातार संपर्क में रहेंगे, हमारे जो नए प्रात्मिक सिक्षान में देशक महोदय आए हैं, मैं उनका भी स्वागत करूँगा, और मैं जाओंगा उनके पास, तो चलिए ठीक है, एक बार पूरो मैं ब्यार के सभी अभियर्तियों को मैं तहे दिल से सुक्रियादा करता हूँ, मैं बहुत भावक हो करके बोल रहा हूँ, कि आप लोगों की जो धुआ है, आप सोच लीजिए, कि मेरे को कंग्रेशुलेसंस करने के लिए शुबह से 4,000 कोला चुके हैं, मैं बहुत भावक हो कर करके बोल रहा हूँ, कि जो आप लोगों ने प्यार धुलार जो सनेह मेरे परती दिखाया है, मेरे संख्षण के परती, हमारे कोर्टिं के सदस्यों के परती, जो दिखाया है, मैं उसके लिए इहसान जीवन बने बोलूगा, मैं आपके लिए सदय ततपर था, ततपर हूँ और ततपर रहूँगा, आप यह मैं समझेगा कि राजंदर जी का हो गया, तो छोड़ देंगे, कहीं नहीं, आप लोगों को वादा करते हैं, कि दुगनी इनर्जी के साथ अब और भी काम में लगेंगे, और हम कोशिज करेंगे कि जो भी महिलाओं को दूर हो गया है, मैं सभी को होम टाउन में लाने के लिए मैं परियास करूँगा, अब दिल्कुल मैं वादा कर रहा हूँ कि जरूर मैं टास्पर भी करवाऊंगा, सर सरी रिधन करके, तो चलिए एक बार बहुत-बहुत धन्यबाद सब लोगों को, धन्यबाद, तो अब यहां पर एक और तो फिलाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं यह वीडियो को साथ, तब तक देखते रहें, बने रहें हिंदी कलब, धन्यबाद, बाबाए सब्सक्राइब कीजिए हिंदी क्लब को दबाईए इस बेंड आइकॉन को ताकि हमारा वीडियो आपको मिले सबसे पहले शेयर करें अपनी दोस्तों के साथ ताकि वो भी इसका लाब उठा सके ये सब बिलकुल फ्री है